तो भाई आपको पंद्रह हज़ार के अंदर एक तगड़ा कैमरा, तगड़ी परफॉर्मेंस और तगड़े लुक्स वाला फ़ोन चाहिए और इतने सारे ऑप्शंस में से समझ नहीं आ रहा कौन सा चूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पाँच तगड़े मसालेदार फोन्स के बारे में जो कि फुल्ली लोडेड है परफॉर्मेंस के साथ और उनका कैमरा और डिज़ाइन आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और हाँ, जैसे कि मैंने अपनी दूसरी वीडियोस में भी कहा था कि कुछ अच्छाई के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी बताऊँगा मैं जो कि आपको फोन्स में शायद से पसंद नहीं आएगी। तो अगर आप नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना, ऐसे ही टेक कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तो जल्दी से आ जाओ, अपनी धमाकेदार लिस्ट की शुरुआत करते हैं। तो हमारी लिस्ट का पहला फोन है इन्फिनिक्स हॉट 20 5G। जी हाँ, इन्फिनिक्स के फोन्स काफी ज्यादा अंडररेटेड है। मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि इन्फिनिक्स एक लो प्राइस में काफी ज्यादा तगड़ी स्पेसिफिकेशन लेके आ जाता है और इसका डिजाइन पे दूसरे फोन से काफी ज्यादा हटके मिलती है आपको। चलिए इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ मैं आपको। तो इसमें आपको 6.6 इंच की full H D plus L C D one twenty hertz refresh rate वाली डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि एक काफी ज्यादा तगड़ी चीज है। इस प्राइस तक 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाना एक काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल चीज हो जाती है। बात करें इसके प्रोसेसर की तो आपको इसमें मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 810 प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि एक काफी ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर है। आपको आराम से अच्छी खासी गेमिंग करा देगा और आपको कोई भी लैग इशू देखने को नहीं मिलेगा। बात करें इसके कैमरे की तो आपको इसमें 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, वही एआई लेंस के साथ, और आपको इसमें 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाता है। कैमरा क्वालिटी की बात करूँ तो कैमरा क्वालिटी आपको काफी ज्यादा डिसेंट मिल जाएगी इसमें, मतलब आप एक एवरेज सी क्वालिटी एक्सपेक्ट कर सकते हो। बात करें इसकी बैटरी और चार्जर की तो आपको इसमें 5000 mAh की बैटरी के लिए 15 वॉट का चार्जर मिल जाता है, जो कि एक अच्छी बात है। अब आ जाए ओवरऑल और प्राइस पे तो आपको ये वाले फोन की स्पेसिफिकेशन से तो पता चल ही गया होगा कि ये आपको परफॉर्मेंस में तो कोई भी शिकायत नहीं देगा, पर दिक्कत बस एक चीज में आपको मिलेगी जो कि है इसका कैमरा। आपको ज्यादा एक्सपेक्टेशंस मत लगाना, ये एक नॉर्मल सा एवरेज सा कैमरा क्वालिटी आपको देगा। और तभी ये बनता है हमारी लिस्ट का पांचवा फोन। इसकी प्राइस मिलती है आपको 13,499 की। हमारे लिस्ट का चौथा फोन है सैमसंग की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी F23 5G, और ये वाला फोन 15,000 तक सैमसंग की तरफ से one of the best phone है। अब देखो भाई, इसकी ज्यादा बढ़ाई तो करूंगा नहीं मैं, बट ये वाला फोन काफी ज्यादा पावर पैक्ड परफॉर्मेंस के साथ आता है। इसका कैमरा आपको ऑब्वियसली इन्फिनिक्स से अच्छा मिलेगा, बट इसको भी आप एक डिसेंट कैमरा ही कंसीडर करो। बट इसका प्रोसेसर तो काफी ज्यादा पावरफुल है, जो कि है स्नैपड्रैगन का 750G, जो कि इस प्राइस में शायद ही किसी फोन में मिलेगा आपको। स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ मैं आपको। डिस्प्ले आपको मिल जाती है 6.6 इंच की full H D plus T F T panel. T F T भी मैंने इसीलिए जोर दिया क्योंकि टी एफ टी डिस्प्ले काफी ज्यादा खराब एक्सपीरियंस देती है, बट इसमें आपको काफी सही सा एक्सपीरियंस मिलता है क्योंकि सैमसंग का टी एफ टी पैनल लगभग एलसीडी वाला ही काम कर देता है। और हाँ, इसमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। बात करें प्रोसेसर की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन की तरफ से 750G प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक तगड़ा गेमिंग प्रोसेसर है, जैसे आपकी परफॉर्मेंस को काफी ज्यादा बूस्ट मिल जाएगा। फिर बात करें कैमरे की तो आपको इसमें 50 प्लस 8 प्लस 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिल जाता है और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, जिसकी क्वालिटी आप एवरेज से एक्सपेक्ट कर सकते हो। बात करें बैटरी की तो आपको इसमें 5000 mAh की बैटरी के लिए 25 वॉट का चार्जर मिल जाता है, जो कि एक बढ़िया सी चीज है। आ जाए ओवरऑल और परफॉर्मेंस में, तो मैंने आपको बता ही दिया कि परफॉर्मेंस में तो ये आपको बिल्कुल भी शिकायत नहीं देगा, काफी ज्यादा तगड़ा प्रोसेसर लगा है इसमें। पर आप सोचोगे तो फिर ये फोर्थ नंबर पे क्यों आ गया, क्योंकि ना भाई ओवरऑल एक्सपीरियंस को देखता हूँ मैं इस लिस्ट में, जिसमें परफॉर्मेंस, डिजाइन और कैमरा सब अच्छा हो और इसका कैमरा डिसेंट सा है, इसीलिए ये फोर्थ नंबर पे आ जाता है। और इसकी प्राइस आपको मिल जाएगी लगभग सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज, बट इसमें आपको काफी सारे ऑफर्स मिलते हैं, तो अगर आप ऑफर्स लगा के इसको खरीदते हो तो आपको चौदह हजार तक के आराम से मिल जाएगा। अब बढ़ाते हैं अपनी लिस्ट की क्वालिटी, तो अगला जो फोन है वो आपको परफॉर्मेंस, कैमरा सब ही अच्छा देता है। यहाँ बात हो रही है पोको एम फोर प्रो फाइव जी की। ये फोन तीनों पे इसीलिए आता है क्योंकि ये ओवरऑल एक बढ़िया फोन है। जहां हमारा सैमसंग एफ ट्वेंटी थ्री और इन्फिनिक्स का परफॉर्मेंस तो सही है, बट कैमरा एवरेज सा है, वहां इसका कैमरा भी अच्छा मिलता है आपको। स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं, तो आपको इसमें 6.6 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है, एलसीडी। और हाँ, एलसीडी से तो कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि पंद्रह हजार तक मेनली सभी फोन्स में ये एलसीडी ही डिस्प्ले मिलती है। और आपको इसमें बढ़िया सा 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। बात करें प्रोसेसर की, तो आपको इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 का पावरफुल प्रोसेसर मिल जाता है, जो आपको तगड़ी गेमिंग करा देगा। फिर आ जाए इसके कैमरा पे, तो आपको इसमें 50 प्लस एट मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिल जाता है और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, जिसकी क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी रहती है। आप अच्छे खासे फोटोज और वीडियोस इससे क्लिक कर सकते हो। बैटरी भी इसकी काफी मस्त मिल जाती है आपको, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, जिसके लिए आपको 33 वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता है, मतलब आप फास्ट चार्जिंग के भी मजे ले पाओगे। आ जाए ओवरऑल और प्राइस पे, तो आपको ये फोन कहीं से भी शिकायत नहीं देगा। परफॉर्मेंस, कैमरा और इसकी यूनिक लुक्स काफी ज्यादा बढ़िया है, बट प्राइसिंग थोड़ी सी आपको शायद दिक्कत दे सकती है, क्योंकि इसका जो सिक्स जीबी वाला वेरिएंट है वो आपको पड़ेगा sixteen thousand nine hundred ninety nine का, बट आप इसका फोर जीबी वाला वेरिएंट कंसिडर कर सकते हो, जो कि आपको आराम से fourteen thousand nine hundred ninety nine का भी पड़ जाएगा और आपकी एक्सपेक्टेशन को भी मीट कर लेगा। बाकी अगर आप सिक्सटीन थाउजेंड वाले के में ऑफर्स लगा के देखना चाहते हो तो सारे ही लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, आप चेकआउट कर लेना। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना, काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा। अब बढ़ते हैं हमारे टॉप टू फोन्स की तरफ। अब अगर आपने मेरी ये दोनों वीडियो देखी है तो आप ये जरूर से कहने वाले हो ये आईकू Z6 हर लिस्ट में क्यों चला जाता है। असल में दोस्तों मैं कुछ नहीं कर सकता, आईकू Z6 सीरीज जो है वो काफी ज्यादा बढ़िया है। ये एक ऐसी सीरीज है जो कि हर प्राइस में अपना फोन लॉन्च करती है और हर प्राइस में जीतती है। इसके फोन्स हर एक रेंज में बेस्ट परफॉर्म करते हैं। जैसे मेरी इन वीडियोस में iQOO Z6 Pro top one पे रहा है, बट इसमें मैं iQOO Z6 Lite को सेकंड नंबर पे रखता हूँ। वैसा मैंने क्यों किया वो मैं आपको बताता हूँ, पहले स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। तो आपको इसमें 6.58 इंच की full H D plus LCD display मिल जाती है, वही 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ, जो कि काफी तगड़ी डिस्प्ले है। प्रोसेसर आपको स्नैपड्रैगन फोर्थ जेन वन प्रोसेसर मिलता है, जिनको नहीं पता ये काफी पावरफुल प्रोसेसर माना जाता है। ये इस प्राइस में आपको तगड़ी गेमिंग जरूर से करा देगा। बात करें कैमरा की, तो आपको इसमें 50 प्लस टू मेगापिक्सल का काफी बढ़िया सा कैमरा मिल जाता है और फ्रंट वाला आपको 8 मेगापिक्सल का मिलेगा। बैटरी और चार्जर है इसका फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी के लिए 18 वॉट का चार्जर। अब ओवरऑल और प्राइस बता दूं मैं आपको, तो ये काफी ज्यादा तगड़ा सा फोन है। परफॉर्मेंस और कैमरा दोनों ही बहुत बेहतरीन आपको मिलता है इसमें। और हाँ, इसी प्राइस के आसपास आता है आईकू Z6, बट वो एक फोर जी फोन है, इसीलिए मैंने उसको इस लिस्ट में नहीं डाला। बाकी इसका जो निगेटिव पार्ट है वो आ जाता है इसका फोर जीबी वाला वेरिएंट जो है वही आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि वही fourteen thousand four hundred ninety nine का पड़ता है आपको। पर वही बात आ जाती है, अगर आप सिक्स वाले के लिए जाना चाहते हो और वो sixteen thousand four hundred ninety nine का है तो आप ऑफर्स लगा के देख लेना अपने हिसाब से। बढ़ते हैं हमारे लास्ट टॉप नॉच फोन की तरफ। तो हमारा आज का इस लिस्ट का बेस्ट फोन है Moto G sixty two. At least fifteen thousand तक की रेंज में इसमें तो आपको कोई भी कमी नहीं मिलेगी, चाहे वो कैमरा हो या फिर परफॉर्मेंस। पहले मैं आपको जल्दी जल्दी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। तो आपको इसमें 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाता है, एलसीडी डिस्प्ले है वो भी 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला। प्रोसेसर आपको इसमें स्नैपड्रैगन का 695 मिलता है जो कि एक तगड़ी परफॉर्मेंस देता है आपको। कैमरा आपको इसमें 50 प्लस एट प्लस टू मेगा पिक्सल का रियर मिल जाता है और फ्रंट कैमरा आपको 16 मेगापिक्सल वाला मिलता है। बैटरी और चार्जर आपको 5000 एमएएच की बैटरी के लिए 20 वॉट का चार्जर मिल जाता है। और ओवरऑल और प्राइस की बात करें तो ये पांचों में से सबसे तगड़ा फोन है। मोटो ने जो अपने कैमरे में इंप्रूवमेंट की है उसका असर आपको इस फोन में जरूर से दिख जाएगा। और परफॉर्मेंस का तो क्या ही कहना, स्नैपड्रैगन तो आपको परफॉर्मेंस देगा ही देगा। और ये फर्स्ट पे इसीलिए क्योंकि इसका सिक्स जीबी वाला वेरिएंट भी फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर आ जाता है, जिसकी प्राइस है fourteen thousand nine hundred ninety nine. तो ये थे कुछ पांच तगड़े फोन जो आपको फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर मिल जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो से हेल्प मिली हो और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मैं ऐसे ही बढ़िया सा टेक कंटेंट आपके पास लाता रहूंगा और शेयर भी कर देना उन लोगों के पास जो कि ऐसे फोन्स ढूंढ रहे हैं। और कभी इन फ्यूचर बीस या पच्चीस हजार का बजट करना तो ये दोनों वीडियोस देख लेना। बाकी मिलते हैं जल्द एक नए मसाले के साथ। Bye bye.